नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल IGNOU वाला पर। जैसे आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पर आज हमारा जो सब्जेक्ट कोड है BHDAE 182, इसका बिल्कुल लेटेस्ट क्वेश्चन पेपर जून 2023 का क्वेश्चन पेपर हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। इससे फायदा क्या होगा कि अगर आप एग्जाम दे रहे हैं जून 2024 में, तो पिछले साल का जो क्वेश्चन पेपर होता है उससे काफ़ी क्वेश्चन रिपीटेड आते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन भी बताऊंगा और थोड़ा-थोड़ा क्वेश्चन के अंदर एक्सप्लेनेशन भी दूंगा। अगर आप उससे ज़्यादा एक्सप्लेनेशन चाहते हैं तो आपको वो मिलेगी हमारी कॉन्सेप्ट क्लास में। तो देखिए, सबसे पहले यहाँ पर कुछ चीज़ें इंडिकेट करना आप सीख लीजिए। सबसे पहले क्या है, इसका सब्जेक्ट कोड आप अपना मैच कर लेना कि आपके पास ये सब्जेक्ट कोड है कि नहीं है। नाम है इसका हिंदी भाषा और संप्रेक्षण कौशल। क्या नाम आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है? हिंदी भाषा और संप्रेक्षण कौशल। छोटा पेपर होता है ये, मात्र कितने घंटे का पेपर होता है आपका? दो घंटे का पेपर होता है। कितने नंबर का? पचास नंबर का आपका पेपर है। ठीक है, कितने क्वेश्चन आते हैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगा, लेटेस्ट पेपर है। चलिए, तो आप देख रहे हैं इस प्रश्न पत्र में टोटल कितने क्वेश्चन आएंगे, केवल पांच क्वेश्चन यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेंगे। अंतिम जो प्रश्न है यानी लास्ट क्वेश्चन जो है वो अपना क्या है, अनिवार्य है। लास्ट क्वेश्चन जो आप इसमें देखेंगे वो अनिवार्य है, कंपलसरी, यानी उसे आप स्किप नहीं कर सकते। बाकी में आपको ऑप्शंस मिलेंगे। सभी प्रश्नों के अंक यहाँ पर समान है, यानी लगभग हर क्वेश्चन यहाँ पर दस नंबर का आपको देखने के लिए मिलेगा। पहला क्वेश्चन देखिए, भाषा का स्वरूप। पढ़ने का तरीका समझिए, भाषा का क्या बताना है, इसमें स्वरूप बताना है कि भाषा का स्वरूप क्या है और उसकी प्रकृति को रेखांकित करना है। यानी यहाँ से दो क्वेश्चन बन जाते हैं। पांच नंबर में आपको बताना है भाषा का स्वरूप क्या है और पांच नंबर में आपको बताना है इसकी प्रकृति क्या है। तब जाकर आपको क्या मिलेंगे, इसमें टोटल दस नंबर मिलेंगे। कितने शब्द आपको यहाँ पर लिखने होते हैं नॉर्मली, दस नंबर का अगर है तो आप इसकी ज्यादा से ज्यादा चार से गुणा कर दीजिए, चार वर्ड आपको लिखने हैं तो टोटल कितने, चालीस मान के चलिए चार सौ, है ना। एक नंबर के लिए आपको चालीस शब्द लिखने होते हैं IGNOU में नॉर्मली, तो आपको चार सौ शब्दों में इसका आंसर लगभग देना होगा। तो भाषा का स्वरूप क्या है आपको पता ही है। भाषा की अगर बात करें लैंग्वेज की, तो लैंग्वेज का स्वरूप इस तरीके का होता है कि ये माध्यम बनती है अपनी बात को दूसरे तक पहुंचाने का। यानी आप कह सकते हैं संप्रेक्षण का जो माध्यम हो उसे ही हम कहते हैं भाषा, यानी कि लैंग्वेज। चाहे वो हिंदी हो चाहे इंग्लिश हो, सभी भाषाओं का स्वरूप अलग-अलग होता है। प्रकृति की बात करें तो किसी भी भाषा की प्रकृति अगर आपको समझनी है तो उसके लिए आपको चाहिए होगी व्याकरण की नॉलेज। ठीक, इसके अलावा हिंदी वर्णमाला। अब आपको यहाँ पर क्या बताना है, हिंदी वर्णमाला का पूरा परिचय देना है कि जो आपकी हिंदी वर्णमाला है ऐसे अनार से लेकर, है ना, ऐसे अनार से लेकर और ज्ञा ज्ञानी तक आपकी जो ये आपके बावन अक्षर कहे जाते हैं, बावन अक्षर कहे जाते हैं, इस पूरी वर्णमाला के बारे में आपको बताना है कि स्वर क्या होते हैं, व्यंजन क्या होते हैं, फिर स्वर में कितने टाइप्स के स्वर होते हैं, ह्रस्व स्वर क्या है, दीर्घ स्वर क्या है, प्लुत स्वर क्या है। व्यंजन में आपके जितने तरीके के व्यंजन होते हैं, चाहे वो उतक क्षिपत व्यंजन हो आपके, या फिर आप कह सकते हैं कि चाहे आपको व्यंजन के वर्ग बताने हो, जैसे आपने सुने भी होंगे, एक होता है आपका कवर्ग, फिर आपका आता है चवर्ग, तवर्ग, है ना। इस तरीके से जो वर्ग बनते हैं, जैसे क, ख, ग, घ, ड और फिर च, तो इस तरीके से पांच पांच लेटर्स के जो वर्ग बनते हैं वो सब आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करने होंगे। कहने का मतलब यह है कि स्वरों से स्टार्ट करके स्वर के कितने प्रकार हैं, व्यंजन क्या होते हैं, व्यंजन के कितने प्रकार हैं, ये चीजें आपको यहाँ पर बतानी है जो हम आपको कॉन्सेप्ट क्लास में पढ़ाएंगे। डन। इसके अलावा स्वरों स्वरों के वर्गीकरण के विभिन्न आधारों की चर्चा कीजिए। अब देखिए, आप कहेंगे सर अगर हम यहाँ पर भी स्वर का वर्गीकरण करेंगे इस क्वेश्चन में भी, तो ऊपर वाले क्वेश्चन में क्या बताएंगे? तो आप ये चीज देख लेना कि अगर आपको ये क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है तो आप उस क्वेश्चन को स्किप करने की सोचिए। कारण क्या है, या तो आप पूरी हिंदी वर्णमाला को एक्सप्लेन कर दीजिए, उसमें स्वर भी एक्सप्लेन हो जाएंगे, और अगर आप इस क्वेश्चन को नहीं करना चाहते तो आप इस क्वेश्चन को कर दीजिए। इसमें केवल आपको क्या बताना है, स्वर कितने प्रकार के आपके होते हैं, यानी वोवल्स कितने प्रकार के होते हैं। आपको पता है टोटल आ से लेकर और आप आम भाषा में कहते हैं अणा खाली तक क्या होते हैं आपके, ये स्वर माने जाते हैं, ग्यारह स्वर, है ना। संस्कृत में इन्हें तेरह मान लिया जाता है, लेकिन यहाँ पर हिंदी में कितने होते हैं टोटल ग्यारह होते हैं। तो इन तीन क्वेश्चन में से अब कौन सा क्वेश्चन ऐसा है जो आप एग्जाम में बहुत बेहतर से क्या कर सकते हैं, अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो मेरे अनुसार आप पहले क्वेश्चन को बहुत अच्छे से अटेम्प्ट कर सकते हैं, भाषा का स्वरूप, क्योंकि उसमें कुछ भी आप लिख सकते हैं जो भी आप भाषा के बारे में जानते हैं। और ये क्वेश्चन आपके लिए आसान रहेगा क्योंकि इसमें केवल स्वर के प्रकार आपको बताने हैं। ये क्वेश्चन एग्जाम में बार बार आता है, ये हम बात प्रूव भी कर चुके हैं। क्लियर? यहाँ पर भी ये क्वेश्चन हिडन है और यहाँ पर भी। आगे बात करें, तीन क्वेश्चन आपको समझ में आ गए होंगे। फोर्थ क्वेश्चन की बात करते हैं, नासिक्य ध्वनियां क्या होती हैं, नासिक्य ध्वनि क्या है। तो ये भी वर्णमाला से रिलेटेड क्वेश्चन है। ऐसी ध्वनियां जो नाक से बोली जाती है उन्हें क्या कहते हैं हम, नासिक्य ध्वनि बोलते हैं। जैसे आपने पढ़ा होगा न है, ना है, है ना, न हो गया आपका, ना हो गया, इन सबका जो उच्चारण होता है वो कहाँ से होता है, नाक से होता है, इसलिए इन्हें कहते हैं नासिक्य ध्वनि। वर्ण को स्पष्ट कीजिए, वर्ण क्या होते हैं और वर्ण में कौन से वर्ण बताने, व्यंजन वर्ण बताने। तो आपने देखा अभी आपसे कौन से वर्ण पूछे गए थे, अभी आपसे स्वर वर्ण पूछे गए थे, अब आपसे पूछ लिए व्यंजन, यानी कि व्यंजन वर्णों की विशेषताएं और स्वर वर्णों की विशेषताएं तो रट लो, इन दोनों में से एक क्वेश्चन एग्जाम में फंसेगा ही फंसेगा, ये बात आपको यहाँ पर पता चल गई। संज्ञा और उसके प्रकार इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और मैं कहता हूँ इस एग्जाम का सबसे सिंपल क्वेश्चन है, सबसे सिंपल क्वेश्चन। संज्ञा क्या होती है और संज्ञा के कितने प्रकार होते हैं टोटल, पांच प्रकार यहाँ पर देखने के लिए मिलेंगे, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, भाववाचक, इसके अलावा द्रव्यवाचक और समूहवाचक। ये पांच प्रकार होते हैं आपके किसके, नाउन के, वो प्रकार आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करने हैं, है ना। इसके अलावा क्या है, अन्विति को स्पष्ट कीजिए। अन्विति अपने आप में एक हार्ड कॉन्सेप्ट है, है ना। ये क्या है, एक व्याकरण का आप कह सकते हैं लिंग्विस्टिक भाषा शास्त्र की बात है। इसे समझने के लिए आपको व्याकरण की बहुत अच्छी नॉलेज होनी चाहिए। तो ऐसे क्वेश्चन से आप बचें एग्जाम में, ऐसे क्वेश्चन अटेम्प्ट करें जो सिंपल है, जैसे संज्ञा के प्रकार। संज्ञा के प्रकार के अलावा यहाँ पर आपसे सर्वनाम के प्रकार भी पूछे जा सकते हैं। आपसे पूछा जा सकता है विशेषण कितने प्रकार के होते हैं, उनमें से कुछ आपको एक्सप्लेन करने। समझ में आया? अब दस नंबर का अगर क्वेश्चन है तो यहाँ पर आपको संज्ञा के पांच के पांच प्रकार एक्सप्लेन करने पड़ेंगे। इतनी कहानी समझ में आई। अब बात करते हैं आंगिक संप्रेक्षण क्या होता है। आंगिक का मतलब होता है ऐसा संप्रेक्षण जो बॉडी लैंग्वेज के थ्रू किया जाता है, आंगिक, यानी कि आप इसे कह सकते हैं वर्बल भी कह सकते हैं। वर्बल जो कम्युनिकेशन होता है उसे हम क्या कहते हैं। ये एक क्वेश्चन हो गया। ये किसमें से है, इस बुक के दो पार्ट है ना, एक तो है क्या हिंदी भाषा और दूसरा पार्ट है संप्रेक्षण कौशल। तो संप्रेक्षण कौशल से केवल एक ही क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, आंगिक संप्रेक्षण।
ये लास्ट वाला क्वेश्चन अभी मैंने आपको बताया था, ये अनिवार्य है, ये कंपलसरी है, इसे आप स्किप नहीं कर सकते। उनमें से तो कोई भी आपको कितने करने, केवल चार करने हैं, लेकिन ये पांचवा आपको हंड्रेड परसेंट करना पड़ेगा। अब इनमें से कौन से क्वेश्चन ऐसे जो आप तुरंत कर देंगे, जैसे मिश्र वाक्य है ना, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन और सबसे सिंपल मान के चलना इसको, सबसे सिंपल। मिश्र वाक्य क्या होते हैं? दो अलग अलग वाक्यों को, दो अलग अलग वाक्यों को जब हम किनसे जोड़ देते हैं, संयोजक शब्दों से जोड़ देते हैं। जैसे सीता गाना गा रही है और राम सो रहा है, तो हमने इन दो वाक्यों को किससे जोड़ा, और से जोड़ा, ऐसे वाक्य कहलाते हैं मिश्र वाक्य। कर्म कारक, आपको पता है कारक टोटल कितने होते हैं, कारक होते हैं टोटल आठ। उनमें सबसे पहला होता है कर्ता, दूसरा आता है कर्म। कर्म का मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, जैसे राम ने, राम ने आप कह सकते हैं, राम ने लकड़ी से आग जलाई, तो आपको पता है यहाँ पर कर्म का जो सिंबल होता है वो होता है द्वारा, है ना। तो जिस चीज के द्वारा, द्वारा किसके लगता है, साधन के लिए। तो जिस साधन का प्रयोग करके कोई काम किया गया उसे कर्म कहते हैं। जैसे यहाँ पर राम ने क्या किया, राम तो हो गया आपका कर्ता, राम ने काम क्या किया है, लकड़ी से आग जलाने का काम किया है, तो लकड़ी क्या हो गई आपका कर्म हो गई, ठीक है। तो ये हो गए कारक। तो इससे आपको पता चलता है कि आपको वाक्य के प्रकार की नॉलेज भी होनी चाहिए और कारक की नॉलेज भी होनी चाहिए। फिर व्यंजन से संबंधित क्वेश्चन आ गया, व्यंजन से आप क्या समझते हैं, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में हंड्रेड परसेंट छपेगा। तो मौखिक भाषा जो हम बोलते हैं, लिखित भाषा जब हम लिख के किसी को चीज एक्सप्रेस करते हैं। तो इनमें से कौन सा क्वेश्चन ऐसा जो हमें रट लेने हैं, तीन क्वेश्चन इस क्लास से निकल के आए, स्वर के प्रकार, व्यंजन के प्रकार, और आप कह सकते हैं कि इस तरीके के कुछ भी आपसे भले ही पूछे, एक क्वेश्चन आपका SAMPREKSHAN KAUSHAL पे हंड्रेड परसेंट आना है। तो उम्मीद है ये क्वेश्चन पेपर एनालिसिस आपको समझ में आया होगा। अगर आप इन्हें डीपली पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारी कॉन्सेप्ट क्लास में आ सकते हैं, और अगर आप इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो आप इंपॉर्टेंट सीरीज में आ सकते हैं। आज के लिए केवल इतना ही दोस्तों, थैंक यू, धन्यवाद, नमस्कार।